दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आपके ही अपने YouTube चैनल पे। और आज बात करेंगे कि एक परसेंट का TDS crypto transaction rule work on CoinDCX app from July one, यानी कि एक जुलाई से क्रिप्टो में TDS लगना स्टार्ट हो जाएगा और किस तरह से लगेगा वो भी आप चेक कर सकते हैं यहाँ पे। यहाँ पे दोस्तों ये मैं आपको कहना चाहता हूँ कि जो लार्जेस्ट इंडिया का जो लार्जेस्ट जो सबसे बड़ा एक्सचेंज है CoinDCX, और यहाँ पे उन्होंने रिप्लेसमेंट ऑन वन परसेंट TDS जो क्रिप्टो ट्रांजैक्शन एंड ऐप, ठीक है, गवर्नमेंट अनाउंसमेंट यानी कि एक परसेंट TDS का जो ट्रांजैक्शन है वो एक जुलाई से यहाँ पे स्टार्ट हो चुका है। जितने भी assets crypto and virtual wallet digital assets, यहाँ पे अगर यूनियन जो यूनियन बजट की अगर बात करते हैं अपने जो फाइनेंस मिनिस्टर निर्मला सीतारमण, और यहाँ पे जो उन्होंने अनाउंसमेंट किया था पेमेंट मोड वर्चुअल एसेट यानी कि एक परसेंट TDS और तीस परसेंट टैक्स ऑन इनकम, जो भी अपना टैक्स जो भी इनकम होगी उसके ऊपर टैक्स लगने वाला है और एक परसेंट का TDS जब भी आप ट्रांजैक्शन करोगे तो उसके ऊपर भी लगने वाला है। दोस्तों दूसरी बात की CoinDCX ऐप ने भी यहाँ पे अनाउंसमेंट किया वापस। यहाँ पे लिखा है कि कॉइन जो CoinDCX ने एक्सप्लेन किया कि TDS आपका कहाँ पे लगेगा और कहाँ पे नहीं लगेगा, ये भी यहाँ पे अनाउंसमेंट किया वापस, यहाँ पे आप चेक कर सकते हैं। और ये TDS जो होगा आपका transaction where TDS not apply, यानी कि जब आप no TDS will apply on buy limit by CIP and Iran orders, ठीक है, जो भी आपका ओपन ऑर्डर होगा उसके ऊपर TDS नहीं लगेगा और ओपन ऑर्डर के ऊपर। इसके अलावा अगर बात करते हैं इसके अलावा अगर बात करते हैं तो यहाँ पे आप चेक कर सकते हैं कि जब आप TDS ट्रांजैक्शन करोगे तब आपका सेल करोगे या फिर बाय करोगे उसके ऊपर TDS लगने वाला है। और एक्सचेंज ने यहाँ पे भी एक नया अनाउंसमेंट किया है कि भाई अपना जो कितने भी बंदों का यहाँ पे जो अमाउंट है या फिर अकाउंट है CoinDCX एप्लीकेशन के अंदर, यहाँ पे उनको KYC कंप्लीट करना ज़रूरी है और एक जुलाई से पहले आपको ट्रांजेक् मतलब KYC करना अनिवार्य है, ठीक है। इसके अलावा आप जब ट्रांजैक्शन करोगे, ठीक है, आप जब यहाँ पे ट्रांजैक्शन करोगे तो आपको जब भी आपका TDS पे होता है तो आप आपके आई I T R income tax में जाके आप खुद ही चेक कर सकते हैं कि अपना TDS यहाँ पे भरा है या फिर नहीं भरा है। और यहाँ पे दिया है कि the exchange side the TDS will applicable on sale transaction on all crypto assets. कि एक्सचेंज ने कहा है कि सभी ट्रांजैक्शन के ऊपर आपके क्रिप्टो असेट्स जितना भी आप ट्रांजैक्शन करोगे उसके ऊपर TDS लगेगा। दूसरी बात मैं आपको कहना चाहता हूँ कि वन ईयर में, जब वन ईयर में आप यहाँ पे जब ट्रांजैक्शन करते हैं, आपका ट्रांजैक्शन अगर दस हज़ार से नीचे है तो आपका जो TDS वगैरह TDS तो देना ही होगा, परंतु तीस परसेंट जो टैक्स होगा वो आपको पे नहीं करना होगा। अगर बात करते वन ईयर की तो वन ईयर में आपको यहाँ पे मिनिमम आपका ट्रांजैक्शन होना चाहिए क्रिप्टो में पचास हज़ार से नीचे, तब तक आपको TDS नहीं देना होगा। अगर उससे आपका ऊपर का ट्रांजैक्शन होगा तो आपको TDS और TDS तो ऑलरेडी देना ही होगा, परंतु आपको टैक्स भी आपको उसमें देना होगा। दोस्तों CoinDCX का कहना है कि जब भी आप ट्रांजैक्शन करते हो, जब भी आप यहाँ पे ट्रांजैक्शन करते हो तो एक जुलाई के बाद में आप crypto buy and sell order करोगे तब आपका TDS कितना लगेगा वो उसी टाइम जब आप सेल बटन दबाओगे तो उसी टाइम आपके स्क्रीन के ऊपर वहाँ पे दिखाएगा कि इतना आपका TDS यहाँ पे लग रहा है और इतना आपका डिडक्ट हो रहा है। तो ये एक अच्छी बात है कि आने वाले दिनों में मतलब अपना जो अमाउंट है अब पहले ही शो हो रहा है कि इतना अपना फंड यहाँ पे लग रहा है, तो हम उसके हिसाब से ट्रांजैक्शन करें। तो यहाँ पे एक जुलाई से TDS स्टार्ट हो रहा है, तो दोस्तों थोड़ा हिसाब से रहे, बच के रहे। और CoinDCX का ऑलरेडी अनाउंसमेंट हो चुका है कि अगर किसी भी बंदे का अगर KYC नहीं हुआ तो KYC कर लीजिए, अदरवाइज़ आपका अकाउंट यहाँ पे बंद भी हो सकता है। ठीक है, thank you so much. Video अच्छा लगा तो लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए, टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन करिए जिसमें आपको नई नई नोटिफिकेशन हमेशा मिलती रहेगी। Thank you.